नमस्कार आप देख रहे हैं डिली इंसाइडर और मैं हूँ आपके साथ आयूशी यूपी में तीन सीटों पर हो रहे उपचुनावों का परिणाम आ चुका है परिणाम आने के बाद वही हो रहा है जो होता आया है रामपूर की हार के लिए जिम्मेदारिया तैकी जा रही है खतौली की जीत के लिए श्रेलिया जा रहा है और आरोपो प्रत्यारोपो की जणिया लगाई जा रही है पेश है एक रिपोर्ट मैनपूरी में नेताजी की विलासत को बचाने में काम्याब रही सपा रामपूर की हार से आहत है मैनपूरी की जीत का श्रेतो चंता और नेताजी को दिया जा रहा है लेकिन रामपूर की हार की जिम्मेदारी प्रशाशन पर थोपी जा रही है और ये कोई और नहीं, खुद सपा मुखिया अखिलेश यादों कह रहे है रोका लोगों को परसासन पूरी ताक़ जोके हुआ था कि राम्पोर में कैसे हार दिलाई जा समयाधि पार्टी की और तमाम वीडियो हैं, तमाम लोग गो पिटे, तमाम लोग जो अपमाने तुए, तमाम लोग जो चोट काहें वो वीडियोज अविलेबल हैं उसके बाद भी इलेशन कमीशन को जो निड़े लेना चाहिए था वो नहीं निड़े लिया मैं समस्ता हूँ ये लेशन कमीशन के लिए दुखत बात है हम लोगों के जीत का और अच्छी खुशी होती ही कि अगर हम पर भी साथ जीते होते हैं खतौली में विजेपी के पूर्व विधायक विक्रम सैनी की खताओं से खाली हुई खतौली विधानसवा की सीट पर भाजपा को हार का मूँ देखना पड़ा है यहाँ विक्रम सिंग सैनी की पत्नी राज कुमारी सैनी को विजेपी ने उमीदवार बनाया था और सफा रालोद गटवंदन की तरफ से मदन भाया मैदान में थे जिनों ने दस साल वार खतौली से रालोद का वनवास खत्म किया धन्य वात खतौली, धन्य वात गटवंदन धन्य वात किसान, कमेरा और अलप संक्यक एक जो भारत की संस्कर्ति है भाईचारे की ये जीत है और गरीबों की राजनिती किया है कौन क्या कहता है सुमिश्कान से सुनतर इसे निधाल दिन क्या है अब आगे क्या रहने वाले एक ताली की जनलता ने चुन लिया खिसानों ने आप पर बरूसा जिता दिया वहीं जब मदन भाईया से उनके लोनी से आने कुलेकर बीजेपी नेताओं द्वारा बाहरी कहने पर सवाल किया गया तो उन्होंने बीजेपी पर तंजकस्ते हुए पलटवार किया अरे लोनी क्या पाकिस्तान में है क्या पाकिस्तान में है आप ये बताईए आप आप कमसकम ऐसी बाते इसलिए नहीं करने चाहिए कि हम भाईचारा जोड रहे हैं लोनी अभी निस्सा है खेकड़ा अभी निस्सा है मेरत अभी निस्सा है इलावाद अभी निस्सा है गोरकप फिलाल अप्चुनाव खत्म हो चुके हैं रामपुर में आजम का सियासी सफर सिमट सा गया है तो मैनपुरी में नेता जी की विरासत पर सपा की दाविदारी कायम है इतना ही नहीं खतौली में रालोट की घरपापसी भी हो चुकी है आगे की राजनीती में ये उप्चुनाव क्या असर डालेगा देखना दिल्चस्प होगा ड्यूरो रिपोर्ट डेली इंसाइडर यूपे और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़वरों के लिए गूगल प्लेश टूर से आज ही डाउनलोट करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज चैप डेली इंसाइडर